ओम श्री साईनाथाय नमः। गुड मॉर्निंग, साई मॉर्निंग। आइए नया दिन शुरू करते हैं, प्रार्थना करते हैं, शुक्राना करते हैं और शुरू करते हैं आज का नया दिन। और इस दिन का बहुत दिल से स्वागत करते हैं और अपने बाबा के श्री चरणों में प्रार्थना करते हुए पल पल शुक्राना, हर पल शुक्राना मेरे साईं जी का, जिन्होंने मुझे हमेशा संभाल कर रखा। मेरी फ़िक्र मुझसे ज़्यादा अगर किसी को है तो वो मेरे बाबा को है। मेरे परिवार का एक एक सदस्य मेरे बाबा के आशीर्वाद से बहुत सुख में है, संतुष्ट है। इससे ज़्यादा और क्या चाहिए? बाबा ने तो बहुत कुछ दिया। बाबा इसी प्रकार हम पर अपना आशीर्वाद बनाए रखना, हम सभी पर अपनी कृपा बनाए रखना। और आज गणपति बप्पा आ रहे हैं, आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएँ। बप्पा आप सभी के घर में बहुत सारी खुशियाँ लेकर आए और आप जिस भी कार्य को शुरू करना चाहते हो उसका श्री गणेश कीजिए। मालिक की कृपा आप पर और आपके पूरे परिवार पर बरसेगी और आपका किया गया हर एक कार्य सफलता की ओर जाएगा, आपको खुशी दिलाएगा, आपके जीवन में बहुत सारी खुशियों का आगमन होगा। बस चिंता मत करना, जो भी करना विश्वास के साथ शुरू कीजिए, सब कुछ अच्छा ही होगा। और आशा करती हूँ कि आप लोग स्वस्थ होंगे और एक प्यारी सी मुस्कुराहट के साथ आज के इस दिन को शुरू करने के लिए बिल्कुल तैयार होंगे। ठीक है जी, तो चलिए शुरू करते हैं आज का दिन। और आज हम सभी के लिए बहुत ही खुशी का दिन है। खुशी तो हर रोज़ होती है, लेकिन कई बार इतने ज़्यादा काम होते हैं दिन में कि इंसान अपने लिए ही वक्त नहीं निकाल पाता। बहुत सारे काम होते हैं, कभी ये करना है, कभी वो करना है, कभी बाहर जाकर काम करना है, कभी घर पर इतने सारे काम हो जाते हैं कि इंसान अपने लिए जो वक्त है वो नहीं निकाल पाता है। इसीलिए ये सुबह का वक्त आपके लिए सबसे ज़्यादा सही है। ये सुबह के वक्त में आप अपने आप को कुछ समझा सकते हो, कुछ सीख सकते हो और अपने भगवान के साथ जितना भी टाइम आप लगा सकते हो ये सुबह के वक्त बहुत शांति से लगा सकते हो, क्योंकि ये वक्त आपको किसी और को नहीं देना है सिवाय अपने और अपने भगवान के। तो बैठिए अपने बाबा के सामने, बाबा को निहारिए, हाथ जोड़कर सच्चे दिल से प्रार्थना कीजिए कि प्रभु आपका सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि मेरी हर कठिन परिस्थिति में आपने कभी मेरा साथ नहीं छोड़ा, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
हे प्रभु, मैंने जब भी आपसे कुछ भी कहा, आपने मेरी उस बात का मान रखा, आपने मेरी वो बात को सुनी और चमत्कार के द्वारा उस बात को सत्य किया। इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बाबा, मैं नहीं जानती कि जीवन में क्या सही है और क्या गलत। बस जो अपने अनुसार लगता है उसे ही सही गलत मानकर हम कार्य कर लेते हैं। फिर भी यदि जाने अनजाने में कभी कोई भूल चूक हो जाया करे तो आप हमें क्षमा कर दिया करें। हमसे अगर कोई गलती हो जाए तो हमें बाबा माफ़ कर दिया करें, क्योंकि हम तो नादान बच्चे हैं आपके। हमें इतनी समझ कहाँ है कि क्या सही क्या गलत, कैसे करना है, कब करना है, क्या करना है। लेकिन आपके आशीर्वाद से जो भी करते हैं उसमें आपका आशीर्वाद होता है, आपका साथ होता है, तो वो कार्य संपन्न होता है बहुत अच्छे ढंग से। हे देवाधिदेव साईनाथ, इसी प्रकार इस पूरे परिवार पर अपनी कृपा दृष्टि सदैव बनाए रखिएगा। बाबा, आपकी कृपा से हम सभी स्वस्थ हैं। आपकी कृपा से हमारे पास किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है। आपने जो दिया हमारे जीवन के लिए बहुत बेहतर है। हमारी लाइफ में उस हर चीज़ की ज़रूरत थी जो आपने हमें दी है, और पूरा भरोसा है कि आप हमेशा बाबा हमारा साथ देंगे। और आज इस वीडियो में आपके लिए एक छोटा सा मैसेज है। उस मैसेज को हम बहुत ध्यान से समझेंगे। देखा जाए तो बहुत आसान है, लेकिन उसे समझना, अगर हम अच्छे ढंग से समझ जाएंगे तो हमारा ही जीवन बेहतर बनेगा। हम कुछ भी सीखते हैं ना, कुछ भी बात छोटी हो बड़ी हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। क्योंकि कई बार क्या होता है, हम कहते हैं ना, कई बार हम ये सोच कर छोड़ देते हैं अरे इतनी सी चीज़ का क्या होगा। कई बार उतनी चीज़ के लिए इंसान को बहुत ज़्यादा भाग दौड़ करनी पड़ जाती है, सिर्फ उतनी सी चीज़ के लिए। मैंने बहुत पहले पढ़ा था कि इंसान उस पत्थर को क्या कहता है, ये तो पत्थर है, इसका क्या है, है ना। छोटा सा कंकर होता है ना, उसकी वैल्यू नहीं करता है, वो जो ऐसे फेंक देता है, करे तो क्या करे, है ना। लेकिन वही छोटा सा कंकर यदि आँख में पड़ जाए तो व्यक्ति को व्याकुल कर देता है, करता है ना। वही छोटा सा कंकर आँख में चला जाए तो इंसान व्याकुलता से परेशान होता है, उसको पीड़ा होती है, उसको घबराहट सी होती है कि ये क्या हो गया मेरी आँख में, कैसे ठीक होगी ये। तो हर चीज़ अपने ऊपर आ जाए तो अपनी वैल्यू हर चीज़ की है, हर चीज़ की। वही पत्थर हमें कई बार जब हम रास्ते में कहीं चलते तो पत्थर उठाकर हम जो बहुत सारी चीज़ों के काम आता है पत्थर पत्थर की भी वैल्यू है अपनी जगह पर। कहने का तात्पर्य मेरा यही है कि कुछ भी चीज़ जो भगवान ने बनाई है वो व्यर्थ कहीं नहीं है, कभी नहीं है। सब चीज़ की अपनी अपनी वैल्यू है, सभी चीज़ कीमती है। ऐसी कोई वस्तु नहीं है जो व्यर्थ में बनाई हो प्रभु ने, नहीं। हर एक चीज़ का काम लगता है, हर एक चीज़ का। अब कई बार क्या होता है आ, हमारे फैमिली मेम्बर्स मुझसे पूछते हैं वो पिछली वाली वीडियो कहाँ गई? अब वो वीडियो पिछली थी, उस वक्त नहीं काम आई, आज उसमें जो बातें थी वो आज काम आ रही हैं। तो इसलिए हर दिन को सेव करते चलिए, मालूम नहीं कब किस चीज़ की ज़रूरत कहाँ पड़ जाए। इसलिए आप तो बाबा के बच्चे हो ना, हमें तो हर चीज़ की वैल्यू वैसे भी पता होनी चाहिए, क्योंकि साईं जी ने कभी किसी चीज़ को छोटा नहीं कहा। बाबा ने हमेशा हर चीज़ के लिए उतना ही प्यार रखा, चाहे वो छोटी हो चाहे बड़ी, चाहे वो इंसान हो या फिर कोई वस्तु। साईं जी ने तो हमें प्रेम करना सिखाया है, सबसे प्रेम करो। कोई तुम्हारे को पसंद नहीं भी करता ना, अगर वो भूखा है तो उसे भोजन दो, अगर उसके पास किसी तकलीफ़ में है तो उसकी तकलीफ़ को अगर हल कर सकते हो तो करने की कोशिश करो, भले तुम्हारी उससे नहीं बनती तो क्या हो गया। ये सिखाते हैं साईनाथ। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप बार बार उस पर भरोसा भी करो। देखिए, ये आपके ऊपर निर्भर करता है। अगर किसी व्यक्ति पर आपने भरोसा किया, उसने आपका भरोसा तोड़ दिया, फिर दूसरी बार आपने उस पर भरोसा किया, फिर उसने आपका भरोसा तोड़ा, फिर तीसरी बार भी मानो आपने मौका दे दिया कि चल ठीक है कोई बात नहीं, इंसान सुधर जाता है, लेकिन तीसरी बार भी जब वो ना बदले ना, तो चौथा मौका मत देना, क्योंकि उस उसकी वो गलती नहीं है, वो उस व्यक्ति की आदत हो सकती है। क्योंकि जिसको रिश्ते की कद्र होती है ना, वो बदल जाता है। वो कहता है कि नहीं, मैं अपनी आदत को ठीक कर लूँगा, मेरा रिश्ता नहीं टूटना चाहिए। तो हर एक व्यक्ति अपने अनुसार सोचता है, गलत व्यक्ति को सही सलाह कभी रास नहीं आती, इसलिए उसको गलत ही रास आएगा। लेकिन उस गलत व्यक्ति के लिए हमें गलत नहीं बनना है, हमें अपनी राह कभी नहीं छोड़नी किसी के लिए। तो मैसेज की मैं बात कर रही थी आप लोगों से, तो मैसेज है आज का हमारा कि पहले मन में प्रेम हो, पहले मन में प्रेम हो, फिर पाने की चाह, प्रकट होए भगवान भी स्वयं दिखाएं राह।
समझ गए ना कि जब मन में प्रेम होता है तो पाने की चाहत होती है, क्योंकि हम किसी को पाना तो तभी चाहेंगे ना जब उससे प्रेम होगा। जब वो अच्छा ही नहीं लगेगा तो पाने की लालसा तो होगी ही नहीं। जब वो अच्छा लगेगा तो हम चाहेंगे काश मेरे पास भी होता, है ना। जो चीज़ पसंद नहीं है उसको कभी बोलते हैं काश मेरे पास होता, नहीं ना, वो है नहीं है, एक बराबर है। लेकिन जो पसंद है उसे पाना इंसान को चाहिए कि अरे मेरे को भी मिल जाती तो अच्छा होता। तो जब ऐसा भाव आपके अंदर हो जाएगा भगवान जी के प्रति, भगवान से प्रेम होगा, तो उन तक पहुंचने का रास्ता आपको अपने आप दिख जाएगा। फिर आपको उस रास्ते में कांटे नहीं दिखाई देंगे, प्रॉब्लम्स नहीं दिखाई देंगी, फिर आपको सिर्फ अपने भगवान दिखाई देंगे कि वो मेरे बाबा जी बैठे हैं, मुझे वहाँ तक जाना है। फिर क्या हो गया रास्ते में इतनी प्रॉब्लम्स है, प्रॉब्लम कोई बात नहीं, बाबा तो मिल रहे हैं ना, बस फ़र्क मतलब सारी प्रॉब्लम सॉल्व यहीं पे है कि बाबा दिख रहे हैं, वहाँ तक जाना है, फिर चाहे कुछ भी हो। रास्ता कितना बड़ा है इससे हमें मतलब नहीं है, हमारे बाबा बैठे तो हैं ना, मंजिल में तो बाबा है ना, वही ज़रूरी है। तो बस मन में प्रेम हो तो पाने की चाहत हो, और फिर वहाँ पर भगवान भी प्रकट हो जाते हैं आपको स्वयं सही और गलत दिखाने के लिए, आपको सच्ची राह दिखाने के लिए। ठीक है, इसलिए पहले उनसे प्रेम कीजिए। जब आप प्रेम करने लग जाओगे ना तो वो खुद आपको हर रास्ते से निकाल देंगे जो कठिन परिस्थिति से भरा हुआ है। इसलिए भरोसा रखिए अपने मालिक पर, वो कभी भी आपकी नैया को डगमगाने नहीं देगा। तो जब भी आपका दिल करे, आप फ्री हो, तो बैठकर नाम जाप कर लिया करें, क्योंकि नाम जाप का बहुत अधिक फल है। आपके बहुत सारे कष्ट कट जाते हैं जब आप नाम जाप करते हैं। तो बाबा से प्रार्थना करते रहिए, अपनी अर्जी साईं चरणों में लगाते रहिए, अपनी विनती साईं जी तक पहुंचाते रहिए। आज नहीं तो कल आपकी ज़िंदगी में भी बाबा की कृपा होगी और बहुत अधिक होगी, और उस दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो चलिए अब पूरे भाव के साथ, श्रद्धा के साथ पढ़ते हैं श्री साईं बाबा के ग्यारह वचन और करते हैं आज के दिन की शुरुआत। ओम साई राम। जो शिरडी में आएगा आफत दूर भगाएगा, चढ़े समाधि की सीढ़ी पर, पैर तले दुख की पीढ़ी पर। त्याग शरीर चला जाऊंगा, भक्त हेतु दौड़ा आऊंगा। मन में रखना दृढ़ विश्वास, करे समाधि पूरी आस। मुझे सदा जीवित ही जानो, अनुभव करो सत्य पहचानो। मेरी शरण अखाली जाए, हो तो कोई मुझे बताए। जैसा भाव रहा जिस जन का, वैसा रूप हुआ मेरे मन का। भार तुम्हारा मुझ पर होगा, वचन न मेरा झूठा होगा। आ सहायता लो भरपूर, जो मांगा वो नहीं है दूर। मुझ में लीन वचन मन काया, उसका ऋण ना कभी चुकाया। धन्य धन्य वह भक्त अनन्य, मेरी शरण तज जिसे ना अन्य। अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक राजाधिराज योगिराज परब्रह्म श्री सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय। बाबा जी आप सबको खुश रखें, हेल्दी और हैप्पी रखें। आप सबका जीवन खुशियों से भरपूर बना रहे, आपके हर एक विश पूरी हो, मेरी श्री साईं चरणों में यही प्रार्थना है। तो चलिए कीजिए दिन की शुरुआत। सब शुभ ही शुभ है। ओम साई राम, जय जय साई राम।